हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? मैं आपका दोस्त MM Alam competition community के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। जैसा कि दोस्तों आजकल आप देख रहे हैं कि एक मुद्दा बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण हो चला है। देश में युवा जो है वो आंदोलन कर रहा है और बहुत ज़्यादा हिंसात्मक हो गया है, जिसके विरोध में ये चीज़ें हो रही हैं वो है गवर्नमेंट की एक स्कीम agnipath yojana, जो कि सेना में, सेना कहें तो तीनों सेनाओं में, मतलब आर्मी में, नेवी में और एयरफोर्स में, तीनों जगह भर्ती की एक जो प्रक्रिया है उसमें एक नयापन लाया गया है, एक बदलाव किया गया है। एक्चुअली में जो युवा है, जैसा कि आप देख रहे हैं नाम है ये कि यहाँ सब भर्ती के लिए है, लेकिन जो युवा है इसको नौकरी के लिए नहीं देख रहा है, नौकरी के संदर्भ में नहीं देख रहा है, बल्कि नौकरी कम होने के संदर्भ में देख रहा है। इसलिए वो ज़्यादा एग्रेसिव हो गया है और तोड़ फोड़ हिंसा पर उतारू हो गया है। भारत के कई शहरों में कई तरीके की तोड़ फोड़ हुई। कहा जा रहा है कि रेलवे को ही 1000 करोड़ का नुकसान हो गया और कई लोगों की मृत्यु भी हो गई। तो ये मुझे लगता है कि ये कहीं से भी बेहतर नहीं है और देश जो है वो एक तरीके से इस मुद्दे पर बंट सा गया है। कुछ लोग इस स्कीम के समर्थन में बोल रहे हैं और कुछ लोग इसके विरोध में बोल रहे हैं। हम थोड़ा समझने की कोशिश करते हैं, क्योंकि हमें सिविल सर्विसेज एस्पिरेंट वाला अप्रोच भी रखना है और साथ ही साथ एक तार्किक नागरिक भी बनना है। तो हमारी जो कोशिशें होंगी वो कुछ अलग होंगी। चलिए इसको देखने की कोशिश करते हैं। इस मुद्दे पर जो विभाजन हुआ है लोगों का, उसमें आप दो तरीके के लोगों को देख सकते हैं। एक जो है वो समर्थन कर रहे हैं और दूसरा जो है वो इसका विरोध कर रहे हैं।
जो समर्थक हैं वो इसके पक्ष में अपने तर्क दे रहे हैं और जो विरोधी हैं इसके विपक्ष में अपने तर्क दे रहे हैं। दोनों में एक कमी है, वो कमी ये है कि दोनों जो है सत्य को ढूंढने की कोशिश नहीं कर रहे हैं और हमारा जो काम होगा वो सत्य को ढूंढना, और सत्य को ढूंढने के लिए ज़रूरी ये है कि हम जो है क्या करें, इसको बहुत अच्छे से समझें, समझ करके तब इस बात का फ़ैसला करें कि ये जो योजना है, जो स्कीम आई है, वो किस हद तक सही है, किस हद तक गलत है। तो हम इन दोनों खेमों में नहीं जा रहे हैं, है ना। हमारा जो खेमा है वो क्या होगा, खेमा नहीं कह सकते, वो एक यूनिवर्सल बात है। हम जो है सत्य की खोज करेंगे, है ना। हम सत्य की खोज करेंगे और सत्य की खोज के लिए पहली ज़रूरी चीज़ ये है कि पहले हम अच्छे से समझें उस चीज़ को, ठीक है ना। चलिए समझने की कोशिश करते हैं। आपको ये बात ध्यान रखनी होगी कि ये पूरे विश्व में पहली बार नहीं हुआ है कि इस तरीके से सेना में भर्ती का एक नियम लाया गया है, एक योजना लाई गई है। विश्व में कई ऐसे देश हैं जो आज तक क्या कर रहे हैं, इस योजना को लागू किए हुए हैं। हम थोड़ा देखने की कोशिश करते हैं कि विश्व में ऐसे कौन कौन से देश हैं और वहाँ पे क्या सिस्टम है, उसको देख करके फिर हम और आगे अपनी बातों को समझने की कोशिश करेंगे। जैसे अगर हम कहें यूएसए की बात करते हैं, अमेरिका की बात करते हैं, तो अमेरिका में जो सेना में भर्ती है वो स्वेच्छा से है, मतलब स्वेच्छा से है और साथ ही साथ कॉन्ट्रैक्ट बेस पे भी है। करते क्या है कि 4 वर्ष के लिए वहाँ भी क्या किया जाता है, भर्ती की जाती है और 4 वर्ष के बाद 4 वर्ष के लिए उनको क्या किया जाता है, रिजर्व रखा जाता है, ठीक है। 4 वर्ष के लिए भर्ती की जाती है और उसके अगले 4 वर्ष के लिए क्या किया जाता है, उनको रिजर्व के रूप में रखा जाता है। मतलब ये हुआ कि आप जो है 4 वर्ष में जो भी आपको ट्रेनिंग, जो भी आपको एक्सपीरियंस चाहिए था, वो सारी चीज़ें आपको मिल गई हैं। आपने अपनी सेवा भी 4 वर्ष दी है, उसके बाद फिर 4 वर्ष के बाद आपको 4 वर्ष जो है वो रिजर्व के रूप में रखा जाएगा और जब ज़रूरत पड़ेगी इस तरीके की तो आपको क्या है, आपको बुलाया जाएगा। मतलब ये है कि आप हमेशा जो है रेडी रहें, एक फ्यूचर रेडी जो आप कह सकते हैं सैनिक, वो है यहाँ पे देखने को मिल रहा है। और 4 वर्ष के बाद फिर आप चाहें तो आप क्या कर सकते हैं, कंटिन्यू कर सकते हैं, आप आगे अपनी सेवा को जारी रख सकते हैं। और ये ध्यान रखने वाली बात है कि 20 वर्ष कंप्लीट हो जाएगा तभी क्या होगा, आपको पेंशन जैसी सुविधा इसमें मिलेगी। ये चीज़ ध्यान रखना है, ठीक है ना। तो ये आपका यूएसए का सिस्टम है।
और यूएसए में पूरे देश भर में क्या है, बहुत सारे इस तरीके के भर्ती के लिए एक संस्थाएं कार्यरत हैं, है ना। हर कोने में आपको मिलेंगे वहाँ पे, जहाँ पे सेना में भर्ती के लिए क्या है संस्थाएं काम करती हैं। दूसरा हम देखते हैं रशिया। हम रशिया की बात करें, सॉरी, हम रशिया की बात करें अगर, तो रशिया क्या है, चूँकि एक कम्युनिस्ट देश है और ये एक तरीके से कहना चाहिए कि इनके यहाँ जो सेना में भर्ती की बात जो की जाती है वो क्या है, एक तरीके से अनिवार्य है, है ना, वो अनिवार्य है। और अनिवार्य सेना में भर्ती यहाँ पे प्रक्रिया चलती है। इसके लिए यहाँ पे क्या किया जाता है, यहाँ पे ये किया जाता है कि एक वर्ष के लिए आपको क्या है अपनी सेना में अपनी सेवा देनी है आपको, है ना। और उसके बाद फिर आप क्या है, आप रिजर्व के रूप में रहते हैं, ठीक है, आप रिजर्व के रूप में रहते हैं। और वहाँ के जो भी नागरिक हैं उनको अनिवार्य रूप से क्या है ये सेवा देनी पड़ती है, ठीक है। इसके अलावा अगर हम कहें चाइना, ठीक है, तो चाइना में भी क्या है, चाइना में भी शब्द बड़े अच्छे अच्छे गढ़े गए हैं। शब्द जैसे ये कहा जाता है कि सेक्रेड ड्यूटी, मतलब पवित्र कर्तव्य, है ना। और सेक्रेड ड्यूटी कहा जाता है और ये कहा जाता है कि अनिवार्य रूप से जो नागरिक हैं, चाइनीज़ नागरिक हैं, उनको क्या है इसमें अपनी सेवा देनी पड़ती है। और ये कहा जाता है कि ये आपका सेक्रेड ड्यूटी है, मतलब पवित्र कर्तव्य है, जिसमें आप अपने क्या है मदरलैंड को आप डिफेंड करते हैं और जो कोई विदेशी आक्रमण है उससे क्या करते हैं, अपने देश को बचाते हैं, है ना। और ये जो उन्होंने जो कहा है सेक्रेड ड्यूटी और अनिवार्य किया है, इसको उन्होंने नाम दिया है क्या, ऑनर्ड ऑब्लिगेशन। ऑनर्ड मतलब सम्मानित बाध्यता, एकदम जो बाध्यता है वहाँ पे सुनिश्चित की गई है नागरिकों के लिए, वो ये है कि आपको क्या है, आपको अनिवार्य रूप से सेना में आपको सेवा देनी है और वो आपका एक सेक्रेड ड्यूटी है, पवित्र कर्तव्य है। और जो बाध्यता है उसको क्या है, ऑनर्ड ऑब्लिगेशन कहा गया है, मतलब सम्मानित किस्म की बाध्यता है ये, है ना। यहाँ पे भी क्या है कि आप देखेंगे जैसे आर्मी में आपको 3 साल देना है और नेवी और एयरफोर्स में आपको 4 साल देना है। और इसके बाद आपको जो बेनिफिट मिलता है इसमें वो ये मिलता है कि आप जो है टैक्स में आपको बहुत सारे बेनिफिट्स मिलते हैं और साथ ही साथ आपको लोन अगर लेना है तो लोन में भी आपको बहुत सारे बेनिफिट्स मिलते हैं। तो ये है आपका चाइना का। और और भी देश हैं, जैसे हम फ्रांस की बात कर लें अगर, तो फ्रांस में ये चालू था, मतलब ये कहा जाए कि इस आधार पर भर्ती वहाँ पे हुआ करती थी, लेकिन 1996 में जैक्स शिराक है ना, ये वहाँ पे प्रेसिडेंट हुए थे। उन्होंने क्या किया, उन्होंने इस तरीके से क्या है अनिवार्य भर्ती वाली जो बात थी उसको क्या है उसको समाप्त कर दिया। अब स्वेच्छा से लोग क्या कहें, एक कानून बना दिया गया वहाँ पे कि स्वेच्छा से लोग जो हैं वो सेना में भर्ती हों, ठीक है ना। तो ये ध्यान रखने वाली बात है। और एक है हमारे सामने इजराइल, ठीक है, ये अपने आप में एक यूनिक देश है, है ना, और थोड़ा सा इसको समझने की कोशिश करते हैं। इजराइल की अगर हम बात करें तो इजराइल में क्या है कि जो मेल हैं, पहले तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा कि यहाँ पे क्या है अनिवार्य रूप से क्या करना है, आपको सेना में आना है, ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, मतलब अनिवार्यता है यहाँ पे। और मेल के लिए क्या कहा है, पहले 32 महीने हुआ करते थे, पहले 32 महीने हुआ करते थे, अब जो है इसको घटा करके 30 मंथ कर दिया गया है, ठीक है ना। और फीमेल के लिए ये 24 मंथ की सेवा है, ठीक है, 24 मंथ्स की सेवा है। और ये अनिवार्य है कि वहाँ पे प्रत्येक जो नागरिक है वहाँ के, उनको अपने जो सेना है उसमें क्या करना पड़ेगा, अपनी सेवा देनी पड़ेगी, ये अनिवार्यता है वहाँ पे। एक बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ है वहाँ पे, इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि जो वहाँ के अरब सिटीजन्स हैं, मतलब इजराइल में रहने वाले जो अरब मूल के जो लोग हैं, जो वहाँ के नागरिक हैं, उनके लिए क्या कहा गया है, उनके लिए अनिवार्यता नहीं है। मतलब वो है कि अब वो जो अरब हैं इनके लिए क्या है, अनिवार्यता नहीं है, अनिवार्य नहीं है। ये क्या है, स्वेच्छा से क्या कर सकते हैं, अपने आप को इसमें एनलिस्ट कर सकते हैं, मतलब उसमें सूचीबद्ध करा सकते हैं सेना में, है ना, स्वेच्छा से, और अपनी सेवा दे सकते हैं, ठीक है ना। ये एक इंटरेस्टिंग चीज़ है। और इसके साथ ही साथ इसमें ये भी है कि जो टोटल जो लोग आएंगे इस तरीके से, उसमें से सिर्फ 10% जो है वो क्या होंगे, वो आगे कंटिन्यू करेंगे, ठीक है ना, वो आगे कंटिन्यू करेंगे। और इस तरीके से क्या है कि आप ये देख सकते हैं कि ये जो सिस्टम हमारे देश में अभी जो अग्निपथ नाम से लाया गया है, वो जो है ऐसा नहीं कह सकते कि पहली बार हमारे देश में विश्व में प्रथम है, ऐसा नहीं कह सकते, बल्कि क्या है दुनिया में बहुत सारे ऐसे देश हैं जहाँ पे क्या है इस तरीके की चीज़ें जो है दिखाई पड़ रही है। और हर देश का जो है अपने अपने जो कारण हैं इस तरीके की व्यवस्था को लाने का। और अगर हम इज़राइल के बारे में थोड़ा समझने की कोशिश करें, समझना अच्छी चीज़ है, थोड़ा सा देश दुनिया के बारे में जानिए, आपको हमेशा कुछ ना कुछ काम आएगा, है ना। तो अगर थोड़ा सा इज़राइल के बारे में जानना चाहें तो मुझे लगता है कि ज़्यादा आपके लिए फ़ायदेमंद होगा। इज़राइल के बारे में थोड़ा सा समझने की कोशिश करते हैं। इज़राइल जो है वो बहुत ही छोटा सा देश है और कहाँ पे वो सिचुएटेड है वो समझिए कि चारों तरफ से एक तरीके से अरब कंट्रीज से घिरा हुआ है, है ना। और आप इस चीज़ को जानते हैं कि लंबे समय से ही क्या है अरब इज़राइल संघर्ष चल रहा है। इसके पीछे जो कारण है वो ये है कि द्वितीय विश्व युद्ध के बाद जो है ये जो आपके यहूदी लोग हैं, चूँकि वहाँ पे आपने सुना होगा कि इनके साथ बहुत ज़्यादतियाँ हुई और फिर उसके बाद क्या हुआ कि इनको ला करके बसाया गया। तो यहाँ पे ये जो फ़िलिस्तीन है आपका, फ़िलिस्तीन जो है उसकी अगर बात करें तो उसकी ज़मीन पे ही इनको क्या किया गया, बसाया गया। बहुत सारे विवाद हैं, अभी उसके डिटेल में हम नहीं जाते हैं, बस ये समझिए आप क्या है कि ये जो विवाद है जो इनको यहाँ ला के बसाया गया, ये कहा गया कि ज़बरदस्ती जो है इनको ला के यहाँ पर बसाया गया है, है ना, हमारी ज़मीन पर बसाया गया है, अरब लोगों का कहना ये है। और इसीलिए उस समय से क्या है एक संघर्ष जो है चल रहा है। दूसरी बात ये है कि जो इनका जो पॉपुलेशन है वो क्या है, वो बहुत ही कम है, है ना। पॉपुलेशन जो है वो क्या है, बहुत ही कम है, है ना। तो अब अपने देश को बचा के भी रखना है और चूँकि ये क्या है अरब देशों के बीच में बसा हुआ है, है ना, तो ऐसे सिचुएशन में क्या है कि एक नेशनल कैरेक्टर कह सकते हैं उसको, है ना, एक शब्द है नेशनल कैरेक्टर, ये इनका डेवलप हो गया है। नेशनल कैरेक्टर का मतलब क्या होता है भाई? नेशनल कैरेक्टर का मतलब ये होता है कि जहाँ पे जो आपका राज्य है, यानी देश जिसको कहते हैं आप, और जो उसके नागरिक हैं उनके उद्देश्यों में कोई भिन्नता ना हो। मतलब ये है कि जो राष्ट्र चाहता है वही नागरिक चाहते हैं और नागरिक वही चाहता है जो राष्ट्र चाहता है, है ना। तो ऐसा एक नेशन कैरेक्टर जो है वो क्या है, डेवलप हो गया है। और ये जो सिचुएशन है यहाँ पे इजराइल का, उस सिचुएशन के हिसाब से क्या है ऐसा एक नेशनल कैरेक्टर वहाँ डेवलप हो गया है। और इसी के तहत ही क्या है वहाँ पे आप ये देखते हैं कि जो अनिवार्य जो सेना में भर्ती जैसी प्रक्रिया वहाँ पे दिखाई पड़ती है। और इसके साथ ही साथ आप ये भी देख सकते हैं कि पूरी दुनिया के जो यहूदी मूल के जो लोग हैं, यहूदी लोग हैं, उनके लिए इज़राइल इस तरीके की घोषणा करके रखा हुआ है कि आपका जो है मूल देश जो है वो क्या है, इज़राइल है, और आप एनी टाइम यहाँ पे आके बस सकते हैं, यहाँ की नागरिकता प्राप्त कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें मतलब उनके लिए सुविधाएँ हैं, है ना।
तो इनकी अपनी ज़रूरत है, इसलिए क्या है अपनी ज़रूरत के हिसाब से इन्होंने क्या किया है, सेना में भर्ती का अपनी व्यवस्था करके रखी है, है ना। ऐसी व्यवस्था जो भारत में की गई है उसके पीछे ये रीज़न तो नहीं है, कह रहा है ना, क्योंकि हमारी कंडीशंस अलग हैं और इनकी कंडीशंस अलग हैं, और इसलिए जो है हमारा उद्देश्य ये कतई नहीं है कि हम जो है यहाँ पे जिस तरीके से इज़राइल ने अपने यहाँ इस तरह अनिवार्य सेना में भर्ती की जो व्यवस्था कर रखी है, ये व्यवस्था अपने यहाँ हमने इस उद्देश्य से नहीं की है जिस उद्देश्य से इज़राइल ने की है, है ना। हमारे यहाँ दूसरा रीज़न है, और दूसरा रीज़न है हम उसको तभी समझ पाएंगे जब उसके सारे प्रावधान को अच्छे तरीके से देखें और समझें। चलिए कोशिश करते हैं हम उसको समझने की। जैसे आप सारे ये प्रावधान हैं और भी आगे प्रावधान है, आप इनको देखिए। ये कह रहा है कि ये तीनों सेनाओं में भर्ती का क्या है, एक रूल है, नियम है, पद्धति है। और लगभग हर साल 45 से 50 हज़ार जो है क्या है वो अग्निवीर जो इसमें भर्ती किए जाएंगे, है ना। और नाम बड़ा अच्छा है अग्निपथ अग्निवीर, जो इस योजना के तहत जो आएंगे, जो भर्ती होंगे उनको अग्निवीर कहा जाएगा। और जो ये 45-50 हज़ार जो सैनिक जो भर्ती किए जाएंगे उसमें से 25% जो हैं वो क्या होंगे, उनको स्थायी कमीशन दिया जाएगा, ठीक है। और ये भी ध्यान रखना है कि ये जो है अधिकारी रैंक से नीचे वाले के लिए, नीचे जो कर्मचारी होंगे, सिपाही होंगे, उनके भर्ती के लिए है, है ना। और देखिए इसमें ये ध्यान रखने वाली बात है कि ये 21 वर्ष तक है और इस साल के लिए सिर्फ क्या है 2 साल बढ़ा दिया गया है। जो आयु वर्ग इसमें लिया गया है वो 17.5 वर्ष से 21 वर्ष लिया गया है और 2 साल इस साल के लिए, क्योंकि क्या हुआ 2 साल जो है कोरोना की वजह से भर्ती वर्ती सारी जो प्रक्रियाएं थी वो रुकी हुई थी, इसलिए क्या है कि जो युवा है उसकी मांग के आधार पर ये क्या किया गया है, इसको 21 से 23 साल बढ़ा के कर दिया गया है। और ये सिर्फ और सिर्फ इस साल के लिए है, अगले साल से फिर से वो क्या हो जाएगा, 21 वर्ष ही हो जाएगा, ठीक है ना। और जो सेना के जो भर्ती के मानक हैं वही मानक क्या है यहाँ पे भी अपनाए जाएंगे। और जो भर्ती की जो रैलियाँ होती हैं उसी माध्यम से क्या है भर्तियाँ की जाएंगी और ये साल भर में 2 बार ऑर्गेनाइज किया जाएगा, ठीक है। और ये 4 साल के लिए आएंगे। 4 साल में ये जो शुरू के 6 मंथ होंगे, आपके 6 मंथ होंगे, वो क्या होंगे, वो जो ट्रेनिंग का पीरियड होगा, इनके ट्रेनिंग का पीरियड होगा। और जो बचे 3.5 साल वो क्या होगा, उनमें उनको सेवा देनी है अपनी, ठीक है ना। मतलब 4 साल की ड्यूटी करनी है इनको, 4 साल में 6 महीना जो है क्या होगा वो ट्रेनिंग के पीरियड होगा और 3.5 साल जो होगा वो क्या होगा उनकी सेवा के, है ना। और इसमें से जो भी टोटल हम लोग जैसे पहले देख चुके हैं कि टोटल जो भर्ती किए जाएंगे उसमें से 25% जो होंगे वो क्या होंगे, वो उनको स्थायी कमीशन दिया जाएगा, है ना। चलिए वेतन देख लीजिए, पहले वर्ष की बात करें हम तो टोटल जो है 30,000 जो है उनको सैलरी दी जाएगी। 30,000 में से 21,000 जो है इन हैंड होगा और 9,000 जो है उनकी जो सेवा निधि होगी, वो जो एक फंड तैयार किया जाएगा उसके लिए 9,000 ले लिया जाएगा। इसमें ये प्रोसेस है कि जो चूँकि 9,000 जो है क्या है 30,000 का वो 30% है और इसमें प्लस जो है गवर्नमेंट भी 30% जो है क्या करेगी, वो जमा करेगी, ठीक है ना। और इस तरीके से क्या होगा, एक सेवा निधि का क्या होगा, निर्माण होगा। और सेवा निधि जो है वो क्या होगी, उनके रिटायरमेंट यानी 4 साल के बाद जो रिटायरमेंट होगा उसके बाद एक मुश्त रकम जो है वो दी जाएगी, है ना। वो लगभग क्या है 11,71,000 है करीब, है ना, 11,71,000 के आसपास है। वो 4 साल के रिटायरमेंट के बाद उनको प्राप्त होगी। यहाँ तक बात क्लियर है, है ना। तो देख लीजिए प्रथम वर्ष में क्या है 30,000 है, जिसमें से 21,000 इन हैंड और 9,000 जो है वो क्या मिलेंगे आप, वो सेवानिधि के लिए बचा लिया जाएगा। दूसरे साल में 23,100 रुपया उनको हाथ में मिलेगा और 9,900 रुपया जो है वो क्या मिले, वो सेवानिधि में जमा हो जाएगा। अर्थात दूसरे साल में क्या है टोटल उनको 33,000 रुपये सैलरी मिलेगी। तीसरे साल में 36,500 मिलेगा, जिसमें से 25,580 जो है वो वेतन के रूप में उनके हाथ में जाएगा और 10,950 रुपये क्या होगा, वो सेवानिधि में चला जाएगा, ठीक है ना। इस तरीके से आप देखिए चौथे साल में 40,000 तक पहुंच जाएगा, ठीक है ना। इसके अलावा विकलांगता की बात करें, आप अगर सेवा दे रहे हैं अपने तो विकलांग भी हो सकते हैं वहाँ पे, है ना। तो विकलांगता अगर 100% है, अगर विकलांग हैं आप, जो डॉक्टर जो उसको सर्टिफाई करेगा, है ना, कि 100% विकलांगता अगर है तो उसमें 44 लाख रुपए आपको मिलेंगे। 75% है तो 25 लाख मिलेंगे और 50% है तो 15 लाख रुपए आपको मिलेंगे विकलांगता की कंडीशन में, ठीक है। 4 साल बाद जो सेवानिधि था वो 11,71,000 रुपये उसमें मिलेगा, है ना। मतलब ये है कि आधा तो आपने अपना खुद का जमा किया है और आधा जो है उसमें गवर्नमेंट जो है उसमें ऐड करेगी, ठीक। सेवा के दौरान मृत्यु होने पर 48 रुपये का गैर अंशदायी बीमा कवर दिया जाएगा, है ना। और अभी जैसे आज न्यूज़ में देख रहा था मैं, तो वहाँ पे जो सेना के अधिकारी थे उन्होंने कहा कि 1 करोड़ रुपए मिलेगा, है ना। तो कई सारी चीज़ें मिला करके 1 करोड़ रुपए होंगे, लेकिन फ़िलहाल जो है आप यही समझिए कि सेवा के दौरान अगर मृत्यु होती है तो 48 लाख रुपए आपको मिलेंगे, है ना। और अगर सेवा के कारण अगर मृत्यु होती है तो आपको 44 लाख रुपए की अतिरिक्त अनुग्रह राशि मिलेगी, ठीक। और मान लीजिए क्या है कि आप 4 साल के लिए गए हैं, पहले साल में ही आपको क्या है अगर मृत्यु हो जाती है सेवा के दौरान, तो फिर क्या है कि आपको ये जो 44 लाख रुपए जो मिलेंगे और उसके साथ ही साथ जो 3 साल का आपको जो वेतन होगा वो भी क्या है जोड़ करके मिलेगा, ठीक।
अब इसके सारे प्रावधानों को देखने के बाद हम इसके पॉजिटिव और नेगेटिव एस्पेक्ट को देखेंगे, सकारात्मक और नकारात्मक पक्ष को देखेंगे। समझने की कोशिश करते हैं कि विरोध किया जाए तो क्यों किया जाए और अगर समर्थन किया जाए तो क्यों किया जाए, है ना, और होना क्या चाहिए इसके बारे में भी। तो हम इसके दोनों पक्षों को देख लेंगे, तब हमें ये समझ में आएगा कि हाँ एक्चुअल में क्या होना चाहिए और क्या नहीं होना चाहिए, है ना। बहुत बार ऐसा भी होता है कि चीज़ें सही होती हैं, सारी चीज़ें सही की जाने की मतलब नीयत भी अच्छी होती है, लेकिन उसको निर्णय लेने का तरीका और उसको लागू करने का तरीका उतना अप्रोप्रिएट नहीं होता है। इसकी वजह से भी क्या होता है कि बहुत सारे विरोध वगैरह होते हैं और एक सहयोग जो मिलना चाहिए वो सहयोग नहीं मिल पाता है। तो देखते हैं, समझते हैं कि क्या चीज़ है इसमें, है ना। तो अगर हम लाभ के बारे में बात करें हम तो, या फिर इसका जो पॉजिटिव पक्ष है उसके बारे में बात करें हम, तो क्या होगा इसके बारे में। पहला तो यही है कि ये ऑल इंडिया लेवल पे होगा और ऑल क्लास का है, सभी वर्गों का है भर्ती, ठीक है। दूसरी बात हम ये कह सकते हैं कि जो आपका जो यूथ प्रोफाइल, इसकी बात करें हम तो अभी जो है सेना का जो यूथ प्रोफाइल है उसका 32 वर्ष है, मतलब एक एवरेज आयु की बात करें अगर सेना की तो क्या है 32 वर्ष है। लेकिन इस योजना के बाद क्या होगा कि 6 से 7 वर्षों में ही ये आ जाएगा 26 वर्ष, मतलब आपकी सेना और ज़्यादा जवान हो जाएगी, है ना, क्योंकि औसत जो आयु होगी वो क्या हो जाएगी, 26 वर्ष की हो जाएगी। तो ऐसे में क्या है कि आपकी सेना और ज़्यादा जवान होगी और जवान जितने ज़्यादा होगी उतना ही ज़्यादा क्या होगी, वो कुशल होगी, बेहतर होगी, है ना, और ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे तरीके से क्या करेगी, अपने जो सेवा है उसको प्रदान करेगी और हम जो है सुरक्षित महसूस करेंगे, ठीक है। और जो यंग लोग होते हैं, कम उम्र के लोग होते हैं, वो क्या होता है, वो बहुत जल्दी नई चीज़ों के प्रति क्या होते हैं, सहज हो जाते हैं। मतलब अगर हम नई टेक्नोलॉजी लेके आना चाहते हैं, नए नए मिसाइल, नए नए हेलीकॉप्टर, अगर इन सब चीज़ों की बात करें तो वो अगर ले करके आते हैं तो उसमें होता ये है कि जो यंग लोग हैं वो उस नई टेक्नोलॉजी, नई चीज़ के प्रति ज़्यादा सहज होते हैं, जबकि जो पुराने लोग होते हैं वो उतना सहज नहीं होते हैं। तो इसका लाभ भी हमको मिलेगा क्योंकि ज़्यादातर यंग लोग ही आ रहे हैं, 17.5 से 21 वर्ष तक की आयु के लोग आ रहे हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो यंग लोग हैं वो क्या होंगे, ज़्यादा होंगे। ज़्यादा होंगे तो फिर क्या होगा कि जो इनोवेशन है या फिर नई टेक्नोलॉजी है वो ज़्यादा आसानी से उसको अपनाया जा सकेगा और ज़्यादा बेहतर तरीके से क्या है परफॉर्मेंस दिया जा सकेगा, ठीक है ना। तो ये भी क्या है, इसका पॉजिटिव पक्ष है।
ये जब रिटायर हो जाएंगे तो रिटायर होने के बाद इनको क्या मिलेगा, स्किल सर्टिफिकेट मिलेगा, ठीक है। और साथ ही साथ इनको क्या है, ब्रिज कोर्सेस भी कराए जाएंगे, ठीक है, ब्रिज कोर्सेस भी कराए जाएंगे, जो क्या है रिटायरमेंट के बाद इनके लिए क्या है, नौकरी के नए अवसर खोलेगा, ठीक है ना। और क्या हो सकता है इसमें, ये हो सकता है कि जैसे आपने देखा होगा कि उत्तराखंड में बादल फटा था और ज़बरदस्त तरीके से बाढ़ आई थी, बहुत जान माल की हानि हुई थी, केदारनाथ वाली घटना उसी में हुई थी, है ना। तो आपने देखा होगा चूँकि उत्तराखंड से बहुत सारे लोग सेना में जाते हैं, तो चूँकि वो सेना की ट्रेनिंग पाए हुए होते हैं, बहुत स्किल्ड होते हैं, उनको ऐसी सिचुएशन को हैंडल करने का बड़ा अनुभव रहता है। तो ऐसे लोगों ने जो उत्तराखंड के थे उन्होंने क्या किया था, बहुत ज़्यादा बहुत अच्छे तरीके से क्या है अपनी सेवाएं दी थी, जिससे बहुत सारे लोगों की जो जान माल की हानि ज़्यादा हो सकती थी वो कम हो गई, है ना। तो अगर ये स्कीम चलेगी तो इस स्कीम के माध्यम से जो लोग आएंगे, जाहिर सी बात है उनके पास भी क्या है, इस तरीके की स्किल होगी, इस तरीके का एक्सपीरियंस होगा, इस तरीके की ट्रेनिंग होगी। तो ऐसे सिचुएशन में ऐसे लोग जब समाज में होंगे तो ऐसे जब कंडीशन में, ऐसे सिचुएशन में वो क्या करेंगे, अपनी सेवा के माध्यम से जान माल की हानि को कम कर देंगे, है ना। इम्पोर्टेंट चीज़ है। और क्या हो सकता है भाई, और ये हो सकता है कि अगर हम अपने समाज की बात करें तो समाज क्या हो जाएगा, ज़्यादा अनुशासित होगा, प्रेरित होगा, है ना, प्रेरित जनशक्ति के रूप में होगा। तो ज़्यादा अनुशासित और प्रेरित जनशक्ति के रूप में रहेगा तो समाज पे उसका सकारात्मक प्रभाव पड़ेगा। सकारात्मक प्रभाव पड़ेगा तो आपका जो समाज है वो दिखाई पड़ेगा कि हाँ एक बेहतर समाज है, है ना। तो ऐसे लोग जब ज़्यादा से ज़्यादा क्या है समाज में आएंगे तो क्या है, समाज जो है ज़्यादा अनुशासित दिखेगा और जो जनशक्ति है वो बहुत ज़्यादा प्रेरित होगी किसी चीज़ को करने के लिए, कोई गोल अटेनमेंट के लिए, यानी कोई लक्ष्य प्राप्ति के संदर्भ में देखें तो, है ना। तो इन सभी जगहों पे क्या है ये ज़्यादा बेहतर तरीके से अपनी भूमिका निभा पाएंगे, है ना। और एक जो व्यू है वो ये है कि जैसे जो आपका रक्षा व्यय होता है, रक्षा व्यय, है ना, रक्षा व्यय को अगर हम दो भागों में बांट लें, एक होगा राजस्व व्यय और दूसरा जो होगा वो पूंजीगत व्यय, है ना, पूंजीगत व्यय। राजस्व व्यय क्या होता है भाई? राजस्व व्यय होता है जैसे आपका वेतन है, पेंशन है, ठीक है, मेंटेनेंस है, रख रखाव जिसको कहते हैं, मेंटेनेंस है, और इंटरेस्ट वगैरह जैसे ब्याज व्याज जो अदायगी होती है, वो सारी चीज़ें जो है क्या होती हैं, राजस्व व्यय में आती हैं। मतलब इस तरीके का व्यय जो है वो प्रोडक्टिव नहीं माना जाता है, ठीक है ना। लेकिन वहीं पूंजीगत व्यय की अगर बात करें तो अगर सेना की अगर हम बात करें तो सेना में क्या पूंजीगत व्यय होगा भाई? आप अगर नए मिसाइल ले रहे हैं, है ना, नए गन्स ले रहे हैं, नए टैंक ले रहे हैं, नए हेलीकॉप्टर ले रहे हैं, आधुनिक, है ना, और इस तरीके से और भी क्या है कि जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसमें आप उसके लिए आप इस्तेमाल कर रहे हैं, या फिर नई नई टेक्नोलॉजी के लिए आप खर्च कर रहे हैं, है ना। तो ये सारी चीज़ें जो होंगी ना वो क्या होंगी, प्रोडक्टिव कहलाएंगी, और ये सभी के सभी क्या होंगी, पूंजीगत व्यय में आएंगी, ठीक है ना। तो अगर हमको सेना का आधुनिकीकरण करना है, है ना, ध्यान रखिएगा इस चीज़ का, सेना का आधुनिकीकरण अगर करना है तो जाहिर सी बात है कि हमको पूंजीगत व्यय को बढ़ाना होगा, है ना। लेकिन हमारे यहाँ जो सीन है वो क्या है, वो ये है कि रक्षा व्यय अगर किया जाए, मान लीजिए 100 रुपया अगर है खर्च होता है रक्षा व्यय पे, तो उसमें लगभग 65 रुपया खर्च जो है इसी पे हो जाता है, मतलब वेतन, पेंशन वगैरह इन्हीं सब चीज़ों पे। और उसमें भी 65% का 85% लगभग वो क्या हो जाता है, पेंशन पे खर्च होता है, ठीक है। किस पे खर्च हो जाता है, पेंशन पे खर्च हो जाता है। मतलब क्या हुआ, मतलब जो प्रोडक्टिव नहीं है उन पे क्या है ज़्यादा पैसे खर्च हो रहे हैं, और जिस पे खर्च होना चाहिए, जिससे हमारे सेना का आधुनिकीकरण होता है, उस पे हमारे खर्चे जो हैं क्या है, कम है, है ना। तो अगर अपने देश को सुरक्षित रखना है तो सेना का आधुनिकीकरण करना ही पड़ेगा, और सेना का आधुनिकीकरण करना है तो इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ संसाधनों की कमी, रिसोर्सेज कमी नहीं होनी चाहिए, और रिसोर्सेज जो है ज़्यादातर अगर यहाँ खर्च हो जा रहा है तो यहाँ पे इसको क्या करना होगा, हमको कम करना होगा। कम करना होगा तो जाहिर सी बात है कि हम जो है अपने सेना के आकार को कम करें, और पेंशन वगैरह जैसी चीज़ है उसका बोझ को कम करने के लिए हम ज़्यादा से ज़्यादा क्या है ठेके पे भर्ती करें, कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे क्या करें, भर्ती करें, है ना। तो अगर इस नज़रिए से देखा जाए तो आपका जो agnipath scheme है वो क्या कर रहा है, इस आवश्यकता की पूर्ति कर रहा है एक तरीके से, ठीक है ना। और वैसे भी देखें आप, जैसे चाइना की अगर हम बात करें तो चाइना ने क्या है, चाइना ने 1980 में इसके पास क्या थे, 45 लाख के आसपास सैनिक थे, ठीक है ना, 45 लाख के आसपास सैनिक थे। लेकिन अगर वर्तमान की अगर हम बात करते हैं तो वर्तमान में इसके पास 20 लाख सैनिक हैं। 20 लाख का मतलब क्या हुआ, बहुत ज़्यादा कम कर लिया इसने, है ना, 45 लाख से सीधा 20 लाख पे ले आया, है ना। और अगर अपने देश की बात करें तो अभी हमारे पास क्या है, हमारे पास 15.5 इतनी लाख सैनिक हैं, ठीक है ना, इतने लाख सैनिक हैं जो सक्रिय हैं।
और हम यहाँ भी क्या कर सकते हैं, कुछ कटौती कर सकते हैं, और agnipath scheme के माध्यम से क्या होगा, ये चीज़ें जो हैं दिखाई पड़ेंगी। और इस नज़रिए से अगर देखा जाए तो मुझे लगता है कि इस स्कीम में इस तरीके की बुराई नहीं है जिस तरीके के जो है प्रदर्शन हो रहा है, है ना। तो ये समझने वाली बात है, इसको अच्छे से समझिए आप, है ना। आगे चलते हैं। देखिए, अगर मैं ये कहूँ कि जो अभी जो विरोध प्रदर्शन हो रहा है, काफ़ी हिंसक प्रदर्शन हो रहा है, एक तरीके से युवा असंतोष दिखाई पड़ रहा है, तो इसके बारे में इस तरीके से समझिए कि जो भी चीज़ें हो रही हैं वो एक तरीके से लक्षण है, रोग का लक्षण है, एक सिम्टम है। एक्चुअल में रोग जो है वो कुछ और है, वो रोग कुछ और है। वो रोग क्या है आपका? बेरोजगारी है ना, बेरोजगारी। और इधर भी लगातार जो क्या हो रहा है, ये रोजगार के अवसर जो सिमटते चले जा रहे हैं। रोजगार के अवसर चूँकि क्या है, हम वैश्वीकरण उदारीकरण के दौर में है, और वैश्वीकरण उदारीकरण के अगर दौर में है तो सरकार जो है क्या करेगी, रोल बैक करेगी। मतलब ये करेगी कि वो जितने काम करती थी पहले वो सारे कामों से अपने हाथ खींचने लगेगी और प्राइवेट सेक्टर को क्या करेगी, वो ज़्यादा से ज़्यादा मौका देगी। प्राइवेट सेक्टर को, है ना, प्राइवेट सेक्टर को क्या करेगी, वो ज़्यादा से ज़्यादा मौका देगी और सरकार अपने आप को कम से कम करती जाएगी, है ना। ध्यान रखने वाली बात यह है, क्योंकि अगर मान लीजिए क्या है, अगर आप राजस्व व्यय कम करना चाहेंगे तभी जाकर क्या है, राजस्व व्यय कम कर पाएंगे, तभी क्या है कि आपका जो पैसा है वो क्या है प्रोडक्टिव कामों में लगेगा, पूंजीगत व्यय जो है आपका बढ़ेगा और ज़्यादातर वेतन पेंशन इन सब चीज़ों पे खर्चे होंगे, तो होगा यही कि फिर आप क्या है कि पूंजीगत आपके व्यय जो है वो कम होते जाएंगे। और चूँकि क्या है कि हम वैश्वीकरण उदारीकरण के दौर में रह रहे हैं, पूरी दुनिया जो है इस समय एक तरीके से गला काट प्रतिस्पर्धा को फेस कर रही है, और अगर हम उसके लिए अपने आप को तैयार नहीं करते हैं, हम तैयार नहीं होते हैं, तो ऐसे सिचुएशन में हम दुनिया से पिछड़ते चले जाएंगे। और जब भी पिछड़ते जाएंगे तो नो डाउट हमें और ज़्यादा परेशानियों का सामना करना पड़ेगा। तो इसलिए क्या है कि हमको एक तैयारी इस तरीके की चीज़ों के लिए रखना पड़ेगा। तो इन सारी बातों को अगर समझें हम तो मुझे लगता है कि इसमें कोई बुराई नहीं है, लेकिन बस वही बात है कि एक विश्वास की बात है और जो तरीका है इसको लागू करने का, अगर उस पर बात किया जाए तो वो थोड़ा सा उसमें थोड़ा सुधार हो सकता था, सुधार की बहुत सारी गुंजाइशें थी उसमें, है ना। थोड़ा सा मैं चाहूँगा कि इसको आपको और अच्छे से समझाऊँ ताकि आपको चीज़ें अच्छे से समझ में आए, है ना, चीज़ें अच्छे से समझ में आए ताकि आप सही गलत का फ़ैसला अच्छे से कर सकें। आपने देखा होगा क्या कि हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी, वो उनका एक स्टेटमेंट है, एक क्या बार बार वो बोलते हैं कि हम मिनिमम गवर्नमेंट मैक्सिमम गवर्नेंस मिनिमम गवर्नमेंट और मैक्सिमम गवर्नेंस ये करना चाहते हैं, है ना। तो ये हमेशा याद रखिएगा कि गवर्नमेंट मिनिमम होने का मतलब क्या है, गवर्नमेंट का आकार क्या होगा, कम होता जाएगा। अर्थात सरकार क्या करेगी, जितने काम करती थी उन सारे कामों से रोल बैक करेगी, मतलब वो सारे कामों से अपने हाथ खींचती जाएगी और क्या करेगी, प्राइवेट सेक्टर को क्या करेगी, ज़्यादा से ज़्यादा मौके देगी, है ना। यानी प्राइवेट सेक्टर लगातार बढ़ता चला जाएगा और सरकार जो होगी वो क्या होगी, कम होती जाएगी। ठीक है, यहाँ तक बात समझने वाली है, है ना। और चूंकि आपको ये पता है कि पूरी दुनिया में क्या है, कैपिटलिज्म यानी पूंजीवाद जो है वो क्या है, वो पूरी दुनिया में चल रहा है, है ना। और पूंजीवाद पूरी दुनिया में चल रहा है, इसकी वजह से क्या हो रहा है, पूरी अर्थव्यवस्था एक दूसरे से जुड़ती जा रही है, ग्लोबलाइजेशन हो रहा है एक तरीके से। और इसमें क्या है, गलाकाट प्रतिस्पर्धा हो रही है और इसमें सर्वाइव करना है तो इसका मतलब ये हुआ कि आपको अपना मैनेजमेंट इस तरीके से करना है कि आपके खर्चे कम से कम हों और ज़्यादा से ज़्यादा क्या है वहाँ पर आपका देश जो है विकास करे, ज़्यादा से ज़्यादा आर्थिक ताकत के रूप में आप उभरें, ये सब चीज़ें, है ना। और ये जो है आज पूरी दुनिया का नारा है कैपिटलिज्म यानी पूंजीवाद। और एक विद्वान है, आप देखे होंगे क्या कि पूरी दुनिया की जितनी भी संस्थाएं हैं, ज़्यादातर संस्थाएं और आपका टीवी मीडिया ये सब जितने भी हैं वो क्या कर रहे हैं, इसके पक्ष में ही पूरा माहौल बनाते हुए दिखाई पड़ रहे हैं। इसलिए एक विद्वान है नॉम चॉम्स्की, एक विद्वान है नॉम चॉम्स्की, है ना, इनको कहें अगर हम तो इनका एक स्टेटमेंट है, वो स्टेटमेंट कुछ इस तरीके से है कि इस समय दुनिया में सबसे जो बड़ा उद्योग है वो क्या है, सहमति निर्माण का उद्योग है, मतलब कॉन्सेंसस मेकिंग इंडस्ट्री, है ना। मतलब ये है कि पूरी दुनिया में इस तरीके से सारी आइडियोलॉजी और सारे जो चीज़ें चल रही हैं, प्रचार प्रसार चल रहा है, उसमें यह है कि कैपिटलिज्म के पक्ष में ही क्या है सारा का सारा जो प्रचार चल रहा है और लोगों के बीच में सहमति बनाने की कोशिश की जा रही है। तो इसी संदर्भ में अगर हम थोड़ा सा बात को, अगर थोड़ा सा, चूँकि हम नेगेटिव बात कर रहे हैं इस समय, इसी को थोड़ा सा आगे बढ़ाते हुए चीज़ों को देखें तो आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा कि अंधाधुंध जो वो कहना चाहिए कि कोई पॉलिसी नहीं चलाना चाहिए, सोच समझ के पॉलिसी चलाना चाहिए। चूँकि हम देश के नागरिक हैं और स्वतंत्र नागरिक हैं तो हम अपना विचार रख सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि मेरे विचार को आप फॉलो करें, है ना, आपके अपने विचार भी हो सकते हैं। लेकिन चूंकि मैं यहाँ खड़ा हूँ तो इसलिए मुझे लगा कि एक पक्ष जो हो सकता है सोचने का, समझने का, वो भी यहाँ रखना चाहिए, इसलिए मैं ये बातें कर रहा हूँ आपसे। समझिए इस चीज़ को कि अगर हम पूंजीवादी विचारधारा की बात करें और इसके जो समर्थक हैं, विचारधारा तो ठीक है लेकिन जो इसके समर्थक हैं, जो इसको हमेशा डिफेंड करते हैं, उनका जो मानना है वो ये है कि जो आपका पूंजीवाद है एक अल्टीमेट सलूशन है, अल्टीमेट सोल्यूशन है, ठीक है। अल्टीमेट सॉल्यूशन का मतलब ये हुआ कि सारी परेशानियों का निदान जो है वो क्या है, पूंजीवादी विचारधारा में है, उसकी तकनीकों में है। अगर हम पूंजीवादी विचारधारा को मानते हैं और उसके बताए हुए रास्ते पे चलते हैं तो सारी समस्याओं का समाधान हो जाएगा, ठीक है ना। तो अब यहाँ समझने वाली बात ये है कि पूंजीवादी विचारधारा में अगर ये अल्टीमेट सोल्यूशन है तो 2008 का जो विश्व स्तर पर आर्थिक मंदी आई थी, बहुत बड़ी मंदी थी वो, है ना, रिसेशन था एक्चुअल में, तो वो क्यों आया, है ना। वो भी कहा जाए कि वो शुरुआत जो हुई थी वो अमेरिका से हुई थी, है ना। तो अगर अल्टीमेट सोल्यूशन है तो ऐसा नहीं होना चाहिए, है ना। और इसके साथ ही आप देखेंगे क्या कि जो कि अमेरिका यानी यूएसए के नीचे ही क्या है, लैटिन अमेरिका है ना भाई, लैटिन अमेरिका है। तो लैटिन अमेरिका में ही कुछ देश है जैसे अर्जेंटीना है, है ना, अर्जेंटीना है। अगर इसकी बात करें हम तो अर्जेंटीना की अर्थव्यवस्था भी क्या हुई थी, पूरी तरह से डूब गई थी, ये बिल्कुल दिवालिया होने के कगार पर पहुंच चुका था, है ना। इसने क्या किया था, आंख बंद करके क्या किया, एलपीजी वाली जो पॉलिसी है इसको अपनाया, अपनी अर्थव्यवस्था को पूरी तरह से क्या है विदेशियों के लिए खोल दिया, ठीक, विदेशियों के लिए खोल दिया। अब जो विदेशी कंपनियां हैं यहाँ आई और ज़्यादातर शॉर्ट टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट करने के लिए आई, यानी जैसे FII, इसका क्या है, इन्वेस्टमेंट करने के लिए आई। एक होता है FII, ये एक तरीके से फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टमेंट होता है ये, है ना, शॉर्ट टर्म का होता है। जैसे आप शेयर मार्केट वगैरह में जो एक डिफरेंस होता है उससे जो उनको प्रॉफिट होता है वहाँ पे निवेश करते हैं ज़्यादातर, और जो फ़ायदा कमाते हैं वो फ़ायदा कमा के अपना ज़्यादा से ज़्यादा अपने आप को आगे बढ़ाते हैं, है ना। एक होता है FDI होता है, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट। अगर इसकी बात करें हम तो ये क्या है, लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट होता है, जिसमें क्या है विदेशी कोई कंपनी आती है हमारे देश में भी क्या है कंपनी स्थापित करती है, तो यहाँ पे इसके भागने का बहुत ज़्यादा डर नहीं रहता है ना, और पूरी जिम्मेदारी के साथ काम करती है क्योंकि उसने क्या है वहाँ पे अपनी पूरी फैक्ट्री लगाई हुई है, ठीक है। तो अगर हम ये बात करें अर्जेंटीना की बात, तो यहाँ पर क्या है पूरी इसने अपनी अर्थव्यवस्था खोल दी और ज़्यादातर शॉर्ट टर्म के निवेश यहाँ पर हुए। थोड़ा सा भी क्या है फ्लक्चुएशन हुआ यहाँ इकोनॉमी में, यानी थोड़ा सा भी उतार चढ़ाव हुआ, तो फिर क्या हुआ कि ये जो छोटे निवेशक थे शॉर्ट टर्म के लिए वो क्या थे, वो पूरा पैसा लिए और पैसा लेकर के क्या है वो निकल गए, जहाँ पे उनको ज़्यादा फ़ायदा मिल रहा था वहाँ जा कर के अपना निवेश करने लगे। तो हुआ ये कि अचानक किसी अर्थव्यवस्था से बहुत बड़ी मात्रा में क्या होता है पैसा अगर निकल जाता है तो फिर क्या होता है वहाँ पे अर्थव्यवस्था जो है पटरी पर से उतर जाती है, है ना। वहीं पे दूसरी तरफ मैं अगर आपको एग्जाम्पल के तौर पे बता रहा हूँ तो इसका मतलब ये है कि एक सिंथेसिस वाली स्थिति में पहुँचने की कोशिश कर रहे हैं। इसलिए मैं बात कह रहा हूँ क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे पूरे विश्व में क्या है वैश्वीकरण, उदारीकरण आज की वास्तविकता है, ठीक है, और हम इससे पीछे नहीं हट सकते, हम इससे बच नहीं सकते। तो एक ही उपाय हमारे पास सामने है, एक ही विकल्प है, हम इसका सामना करें। वो सामना कैसे करेंगे? वो सामना इस तरीके से करेंगे कि अपने लोगों को और अपनी अर्थव्यवस्था को मजबूत बनाएंगे, है ना। तो ये समझना है कि उसके लिए क्या है, आपके पास एक स्पष्ट रणनीति होनी चाहिए, एक स्पष्ट पॉलिसी होनी चाहिए। अंधाधुंध तरीके से अगर आप क्या है प्राइवेटाइजेशन कर रहे हैं या फिर अंधाधुंध तरीके से राष्ट्रीयकरण कर रहे हैं, यानी गवर्नमेंट का कंट्रोल बढ़ाते जा रहे हैं, ये दोनों ही चीज़ें क्या है द्विध्रुवी चीज़ें हैं, बाइपोलर चीज़ें हैं, दोनों चीज़ों से बचना चाहिए। करना क्या चाहिए इसको समझने के लिए थोड़ा सा यहाँ पे समझना ज़रूरी है। तो वहीं पे क्या है, हम देख रहे हैं ये कि अर्जेंटीना जैसे एक एग्जाम्पल ले रहे हैं, तो यहाँ पे हमने क्या देखा कि अर्जेंटीना ने अपनी अर्थव्यवस्था को क्या है वही एक तरीके से अंधानुकरण, और चूंकि अमेरिका के नाक के नीचे ही है ये सारी कंट्रीज़, तो इसका मतलब एक प्रेशर भी रहता है वहाँ पे, तो इसलिए क्या है इन्होंने क्या है अपनी पूरी अपनी अर्थव्यवस्था खोल दी, और अर्थव्यवस्था खोली और बिना सोचे समझे खोली, और हुआ ये कि जो शॉर्ट टर्म के जो निवेशक हैं वो यहाँ आए और यहाँ पे फ़ायदा कमाना शुरू किए, और मार्केट में थोड़ा सा भी क्या है, अब चूंकि क्या है FDI उतना नहीं हुआ है, शॉर्ट टर्म के ही यहाँ पे ज़्यादातर निवेशक आ रहे हैं और इनकी अर्थव्यवस्था भी बहुत मजबूत नहीं है, तो ऐसे सिचुएशन में जब तक इनको फ़ायदा मिल रहा है तब तक ये क्या है वहाँ पर रहते हैं। अब जब उसको निचोड़ते हैं उसके बाद क्या होता है, उसके बाद ये होता है कि अर्थव्यवस्था में फिर उतार चढ़ाव शुरू होता है। जहाँ उतार चढ़ाव शुरू हुआ फिर क्या होता है कि ये लोग अपना पैसा लेते हैं और पैसा लेकर के चले जाते हैं जहाँ उनको ज़्यादा लाभ होता है। यहाँ तक बात क्लियर हो रही है, है ना। तो ये स्वाभाविक मानना चाहिए, ठीक है, ये स्वाभाविक मानना चाहिए। और स्वाभाविक मानते हुए, क्योंकि अगर हम ये कहते हैं अल्टीमेट सोल्यूशन है, तो अपने आप ही क्या है पूंजीवादी विचारधारा को, पूंजीवादी तरीकों को क्या करना है, इसका समाधान कर देना चाहिए था ना। लेकिन इसका समाधान नहीं हुआ, इसका समाधान नहीं हुआ और अर्जेंटीना बिल्कुल दिवालिया होने के कगार पर पहुंच गया। और आपने अमेरिका में भी देखा कि ये स्थिति हुई थी कि अर्थव्यवस्था इतनी ज़्यादा डावाडोल हो गई और वहाँ पर जो गवर्नमेंट है उसको बेल आउट पैकेज भी देना पड़ गया। तो अगर अल्टीमेट सोल्यूशन होता तो ऐसा नहीं होता, है ना। वहीं पे हम थोड़ा सा एग्जांपल और भी लेते हैं कि यहीं पे एक दूसरा देश है चिली, ठीक है, चिली, इसने भी अपनी अर्थव्यवस्था खोला, अपनी अर्थव्यवस्था खोला और अर्थव्यवस्था को खोलने के साथ ही साथ बड़ा समझदारी से इसने काम किया, है ना। इसने क्या किया, एक संस्था बनाई इनकेजी, ठीक है, इनकेजी मॉडल कह सकते हैं इसको आप। तो इनकेजी, इसके तहत उसने क्या किया कि जो भी ये शॉर्ट टर्म के, ये याद रखिएगा ये लॉन्ग टर्म के जो निवेशक हैं जो अपनी फैक्ट्री स्थापित करते हैं उनकी नहीं, बल्कि जो जैसे शेयर मार्केट में जो निवेशक हैं पोर्टफोलियो निवेश करते हैं या फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टमेंट करते हैं जो शॉर्ट टर्म के लिए होता है, जिसमें क्या है जिम्मेदारी इनकी कंपनी की बहुत ज़्यादा रहती नहीं है, बस ये लाभ कमाने के लिए आते हैं। तो उसने क्या किया, चिली ने ये किया कि इनकेजी मॉडल को अपनाया और FDI पे उसने कोई टैक्स नहीं लगाया, लेकिन जो FII था इस पे क्या किया, बहुत छोटे छोटे टैक्स लगा दिए। बहुत छोटे टैक्स का मतलब ये है कि 100 रुपये में मान लीजिए क्या है आपको 5 पैसा अगर देना है तो आपको नहीं अखरेगा, है ना, इतना ही छोटा छोटा क्या किया उसने टैक्स लगाया। तो इनके ऊपर भी कोई बहुत इनका विरोध नहीं था वहाँ पर, क्योंकि टैक्स इतना कम था कि ये आराम से दे रहे थे, लेकिन बहुत सारे लोग वहाँ निवेशक थे। तो छोटे छोटे टैक्स से क्या हुआ, एक फंड का निर्माण हुआ।
ठीक है, एक फंड का निर्माण हुआ और ये फंड जो है इसने क्या किया, रिजर्व रखा। और किस दिन के लिए रिजर्व रखा, जैसे यहाँ से जो ये लोग जो भागे हैं अपना फ़ायदा मुनाफा ले करके, तो यहाँ पे क्या है, अचानक अर्थव्यवस्था से बहुत सारा पैसा जो है वो निकल गया, क्राउडिंग आउट हो गया एक तरीके से कह सकते हैं। तो वहाँ पे क्या होगा, वहाँ पे ये होगा कि फिर अर्थव्यवस्था को पटरी में आने में बहुत मुश्किल होगी, है ना, क्योंकि वो साइकिल जो होता है, जो चैन होता है वो टूट जाता है। लेकिन जो चिली है उसने समझदारी से काम किया। उसने क्या किया, जो FII वाले जो शॉर्ट टर्म के जो निवेशक थे उनके ऊपर क्या है बहुत छोटे छोटे टैक्स लगाए और टैक्स से क्या है उसे एक फंड का निर्माण किया। और जब भी ये क्या है यहाँ इनकी अर्थव्यवस्था से पैसा लेके बाहर निकले, इसने क्या किया, इस फंड को यहाँ पे क्या किया, फंड से अर्थव्यवस्था में जो कमी आ रही थी, जो खालीपन था, उसको क्या है इस फंड से भर दिया। इसका मतलब वो अर्थव्यवस्था जो है पटरी पे बनी रही, है ना। तो इससे हम यही समझे कि अंधाधुंध तरीके से क्या है प्राइवेटाइजेशन, अंधाधुंध तरीके से बिल्कुल वो जो वैश्वीकरण उदारीकरण की जो पॉलिसी है उसको अपनाना, ये कहीं से भी बेहतर नहीं है। हमको सोच समझ के अपनाना चाहिए, सोच समझ के अपनाना चाहिए किस तरीके से, जैसे चिली ने अपनाया है ना। हमको क्या है वैश्वीकरण उदारीकरण का फ़ायदा, नो डाउट इसका बहुत फ़ायदा है, क्योंकि 90 के बाद जब से हमने LPG को अपनाया है, भले ही मजबूरी में ही अपनाया है, लेकिन जब से अपनाया है तब से क्या है हमारे देश में हमने ये देखा है कि जो अर्थव्यवस्था है वो मजबूत हुई है, बहुत ज़्यादा विकास हुआ है, है ना। तो इसका मतलब हम सीधा सीधा ये नहीं कह सकते कि गलत है, ठीक है। लेकिन ये ध्यान रखने वाली बात है कि अंधाधुंध तरीके से नहीं करना चाहिए, वहाँ पे क्या करना चाहिए, सोच समझ के करना चाहिए। इसीलिए हमने देखा क्या कि ट्रेड अकाउंट और करंट अकाउंट, इन दोनों अकाउंट में हमने कन्वर्टिबिलिटी कर दी थी, लेकिन हमको कैपिटल अकाउंट में भी कन्वर्टिबिलिटी की बात करनी थी। लेकिन इसके पहले ही क्या है, गवर्नमेंट ने 2006 में तारापुर कमेटी इसने क्या किया, बनाया। और तारापुर कमेटी की जो सिफारिशें थीं वो इस तरीके से थीं कि अभी हमारी अर्थव्यवस्था जो है उतनी मजबूत नहीं हुई है, हमारे लोग इतने सक्षम नहीं हुए हैं, इसलिए क्या है कि टोटल कन्वर्टिबिलिटी यानी कैपिटल अकाउंट में जो कन्वर्टिबिलिटी लानी है आपको पूंजीगत जो खाता है उसमें, तो यानी पूरी तरीके से अपनी अर्थव्यवस्था खोलना है। इसको इस तरीके से समझिए कि पूरी तरीके से अपनी अर्थव्यवस्था को खोलना, कभी भी हम हमारे देश के निवेशक बाहर जा सकते हैं, बाहर के निवेशक हमारे देश में कभी भी आ सकते हैं, वहाँ पे कोई रोक टोक ना हो, इस तरीके की व्यवस्था की बात की जाए तो वो क्या होता है, पूरी तरह से अपनी अर्थव्यवस्था खोलना। या फिर अगर टेक्निकल टर्म अगर इसका इस्तेमाल किया जाए तो फिर कैपिटल अकाउंट में टोटल कन्वर्टिबिलिटी इसको कहते हैं, ठीक है ना। तो इनकी सिफारिश के आधार पे ही क्या है कि हम टोटल कन्वर्टिबिलिटी नहीं ले आए, और यानी पूरी तरह से अपनी अर्थव्यवस्था को नहीं खोले और अपने अर्थव्यवस्था में क्या है थोड़ा सा अपनी अर्थव्यवस्था को थोड़ा सा बचा के रखें हम, है ना। अल्टीमेटली हमको करना क्या है, अल्टीमेटली हमको यही करना है कि अपनी अर्थव्यवस्था को खोलना है। हमको ज़्यादा से ज़्यादा क्या है, विश्व की अर्थव्यवस्था का ज़्यादा से ज़्यादा लाभ उठाना है, फ़ायदा उठाना है, तो अपनी अर्थव्यवस्था को खोलना ही पड़ेगा, है ना। लेकिन इसके पहले हमको क्या है, एक तैयारी करनी पड़ेगी। एक तैयारी करने का मतलब ये हुआ कि अगर लोगों के पास पैसे होंगे तो वो डिमांड पैदा करेंगे, डिमांड पैदा करेंगे तो प्रोडक्शन बढ़ेगा, है ना। वो साइकिल जो है अर्थव्यवस्था की वो चलती रहेगी। लेकिन ज़्यादातर लोग जो हैं वो गरीब होते जा रहे हैं। कुछ परसेंट लोगों के पास ही ज़्यादा से ज़्यादा अगर पैसा इकट्ठा हो रहा है, धनी बनते जा रहे हैं वो, तो इसका मतलब ये है कि आने वाले समय में ये चीज़ें बहुत ज़्यादा नुकसानदेह साबित होंगी। क्योंकि 2008 में जो हमारी अर्थव्यवस्था जो बची रह गई वैश्विक मंदी से, उसके पीछे बड़ा रीज़न जो था वो यही था कि जो हमारे देश में मनरेगा है ना, मनरेगा जो चल रहा था, मनरेगा की वजह से क्या हुआ, गांव-गांव में गरीबों के पास जो है क्या हुआ, पैसा पहुंचा था। उनके पास जो पैसा था उसकी वजह से वो जो डिमांड होता है अर्थव्यवस्था में, डिमांड जो है हमेशा बनी रही और डिमांड बनी रहने की वजह से क्या है, प्रोडक्शन बना रहा और ये हमारी अर्थव्यवस्था की साइकिल को चलाता रहा, है ना। तो ये चीज़ें जो है इसका भी एग्जाम्पल है कि हमको क्या है कि सोच समझ के इस तरीके की चीज़ें करनी चाहिए। और कोविड पीरियड, कोरोना पीरियड, ये सारी चीज़ों की वजह से भी क्या है कि रोज़गार वगैरह जैसे अवसर बहुत ज़्यादा कम होते जा रहे हैं। कहा यह जा रहा है कि 45-50 वर्षों में अभी सबसे ज़्यादा बेरोज़गारी दर है। तो सोचने वाली बात है कि इस सिचुएशन में हम थोड़ा सा पॉलिसी इस तरीके से बनाएं जहाँ पे क्या है कि लोगों को रोज़गार भी मिले और साथ ही साथ जो है वो हमारी अर्थव्यवस्था में भी क्या है एक मजबूती आए, अर्थव्यवस्था हमारे जीडीपी बढ़े, सारी चीज़ें बढ़े, है ना, अर्थव्यवस्था का विकास हो। ये दोनों चीज़ों को ध्यान में रखना है। इसलिए क्या है कि एक संतुलित जो व्यू है वो लेकर के चलना है। संतुलित व्यू का मतलब ये हुआ कि जहाँ पे क्या है कि हमको अपने लोगों के लिए क्या है रोज़गार के बारे में भी सोचना है, और दूसरा जो है हम जो सरकार जो विकास जो है, विकास यानी इसको भी हमको क्या करना है, बढ़ाना है, है ना। और ये दोनों एक दूसरे से अलग नहीं है, क्योंकि विकास की गाड़ी जब चलती रहेगी तभी तक चलती रहेगी जब तक लोगों के पास क्या है रोज़गार रहेगा, लोगों के पास पैसे रहेंगे, डिमांड करते रहेंगे, तभी क्या है रोज़गार विकास की गाड़ी चलती रहेगी। और दूसरी बात यह है कि आप इस तरीके से अगर विकास करते हैं तो बहुत बड़ी जो है अमीरी गरीबी के बीच में खाई पैदा हो जाती है, खाई पैदा हो जाती है, लोगों में अविश्वास का माहौल बहुत ज़्यादा तेज़ी से बढ़ता चला जाता है। और ऐसे सिचुएशन में क्या होता है कि समाज को बहुत बड़ी सामाजिक कीमत चुकानी पड़ती है, है ना, सामाजिक कीमत चुकानी पड़ती है। तो इसलिए क्या है कि सरकार जो है अगर कुछ कर रही है, इस तरीके की कोई पॉलिसी लेके आ रही है तो सोच समझ के लेकर के आए। और दूसरी बात यह है कि अवेयरनेस के बेहतर प्रोग्राम हो, क्योंकि बहुत सारी अच्छी चीज़ें भी होती हैं, वो क्या होती हैं, अविश्वास के माहौल में उसका विरोध ज़्यादा होने लगता है और बहुत सारा तोड़ फोड़ होता है, बहुत सारा नुकसान होता है। तो ये चीज़ें ना हो, इसके लिए क्या है ज़रूरी ये है कि आप डिसीज़न लें और डिसीज़न को लागू करने का जो तरीका है उसमें क्या है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की भागीदारी करें, लोगों को समझाएं, ये बेहतर तरीका होगा मेरे समझ से, है ना। तभी आपके अच्छे से अच्छी स्कीम भी जो होगी वो क्या है आसानी से लागू हो पाएगी, है ना। तो इन सब चीज़ों पे ध्यान रखना है। और अगर और बातें करें अगर इसमें तो इस तरीके से समझिए कि जैसे मान लीजिए जो इस तरीके के स्किल्ड जो आपके पास जो मैन पावर अगर आ जाता है, है ना, और इसके लिए अगर रोज़गार अगर नहीं है, है ना, रोज़गार नहीं है तो बहुत ज़्यादा बड़ी दिक्कत हो जाएगी। क्योंकि आप देखेंगे क्या कि आप अपने देश में ही देखिए, इंजीनियरिंग कर लिए, सारी चीज़ें जान गए और उनके पास फिर क्या है कि रोज़गार का अवसर ही नहीं है, तो फिर वो करेंगे क्या? करेंगे वही कि फिर वो अवैध हथियार बनाना और इस तरीके के काम करना जो समाज के लिए ख़तरनाक हो सकता है। तो ऐसा सिचुएशन ना आए, है ना, इसलिए ध्यान रखना है कि उनके रिटायरमेंट के बाद रोज़गार के अवसर उनको मिलने चाहिए, है ना, क्योंकि जब स्किल्ड होंगे और इसके पास सेना की ट्रेनिंग होगी तो ऐसे लोग जो होंगे अगर असंतुष्ट होंगे तो वो समाज के लिए ज़्यादा ख़तरनाक होगा और इसके लिए हमें क्या है, बहुत बड़ी सामाजिक कीमत चुकानी पड़ सकती है। तो इसके लिए भी हमको क्या है, तैयार रहना पड़ेगा। इसके साथ ही साथ अगर मान लीजिए क्या है कि इस तरीके जो ट्रेंड लोग आ रहे हैं, स्किल्ड लोग आ रहे हैं, अगर इनका क्या है रेडिकलाइजेशन अगर हो रहा है ना, रेडिकलाइजेशन अगर ये हो रहा है तो इसका मतलब ये हुआ कि ये लोग समाज के लिए ज़्यादा ख़तरनाक हो सकते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें भी हमको ध्यान में रखना है, है ना। और बहुत सारे लोग जो विरोध कर रहे हैं वह भी इस बात को भी समझें ज़रा कि अगर इस स्कीम के बारे में अगर बात की जाए तो ये ऐसा नहीं है कि कॉन्स्क्रिप्शन है, है ना। कॉन्स्क्रिप्शन ये भी कॉन्सेप्ट समझ लीजिए आप। कॉन्स्क्रिप्शन मतलब होता है अनिवार्य सेना भर्ती, है ना, अनिवार्य सेना भर्ती, ठीक है। ये हमारे देश में क्या है, इजराइल की तरह, रशिया की तरह, चीन की तरह कॉन्स्क्रिप्शन नहीं है, मतलब अनिवार्य सेना में भर्ती नहीं है ये, बल्कि क्या है, वॉलंटरी है। वॉलंटरी का मतलब स्वैच्छिक है, वॉलंटरी का मतलब शैक्षिक है। तो अगर आपको पसंद नहीं आ रहा है तो आप इसमें मत जाइए, है ना, आप दूसरा कोई क्षेत्र है वो तलाशिए आप, ठीक। तो इतनी बातें अगर हम लोगों ने की है इसके बारे में तो ये समझने वाली बात है कि ये जो स्कीम लाई गई है अग्निपथ, नो डाउट अच्छी है, आज की ज़रूरत के हिसाब से है। और जो मामला है वो ये है कि बेरोजगारी जैसी समस्या वो इतनी बड़ी हो गई है, क्योंकि इधर भी लगातार ये देखा जा रहा है कि सेना में भर्ती भी नहीं आ रही है, रेलवे में भी भर्ती लटकी हुई है, कई कई साल जो है पूरी प्रक्रिया में लग जा रहा है। तो ऐसे सिचुएशन में जो युवा है वो उसको विश्वास नहीं हो पा रहा है और इसमें भी जो विरोध दिख रहा है जो इसका भी वो यही बताता है कि एक विश्वास की कमी है। सरकार को इस चीज़ को ज़रूर ध्यान देना चाहिए, क्योंकि हम जब जनांकिकी लाभांश की बात करते हैं तो ये युवा हमारे देश के लिए बहुत फ़ायदेमंद साबित हो सकते हैं। तो इस जनांकिकी लाभांश का क्या है, ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठाने वाली स्कीम बने और अंधानुकरण ना किया जाए। मतलब पूरी तरीके से जो है हम अगर प्राइवेटाइजेशन पे ही अगर तुल जाएंगे तो फिर उसकी बहुत बड़ी सामाजिक कीमत अदा करनी पड़ेगी। हम लोगों ने समझा भी इस चीज़ को। तो फाइनली अगर हम इसके बारे में बात करें तो यही है कि आज की ज़रूरत के हिसाब से ही है ये स्कीम, लेकिन इसको लागू करने का तरीका थोड़ा सा यहाँ पे सरकार को सोचना चाहिए, लोगों को विश्वास में लेना चाहिए। एक साल पहले से ही क्या है इसके बारे में थोड़ा सा अवेयरनेस प्रोग्राम चलाना चाहिए। और दूसरा ये है कि युवाओं के रोज़गार के लिए अगर 4 साल के बाद रिटायरमेंट होता है तो रिटायरमेंट के बाद उनको एक बेहतर नौकरी का फ्यूचर मिले, इस पे भी उनको ध्यान देना होगा और समझाएं, मुझे लगता है ज़्यादा से ज़्यादा। और इसके साथ ही साथ अगर ये वास्तविकता है कि वैश्वीकरण उदारीकरण अनिवार्य रूप से सभी देशों को अपनाना ही है, ये पूरे विश्व का नारा है, तो हमको उसकी तैयारी बेहतर तरीके से करना चाहिए। क्योंकि आज के समय में जो जॉब है, जो ट्रेडिशनल जो हमारी पढ़ाई रही है उस हिसाब से आज जॉब नहीं है, नौकरियां नहीं हैं। आज नए नए क्षेत्रों में क्या है जॉब ज़्यादा दिखाई पड़ रहा है, जैसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है और IT sector है ना। तो यहाँ पे अगर बहुत ज़्यादा जॉब अगर क्रिएट हो रहा है तो हमारे किस फ़ायदे का है, क्योंकि हमारा एजुकेशन सिस्टम ही वैसा नहीं है। तो अपने एजुकेशन सिस्टम को बदलना सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है। और मुझे लगता है कि सरकार जो अभी नई एजुकेशन पॉलिसी पे काम कर रही है वो बहुत हद तक उस चीज़ को एड्रेस कर पाएगी, लेकिन उसमें भी अपनी एक खामी है कि जो गांव के स्तर पे जो बच्चे हैं वो थोड़ा सा उसका लाभ कम उठा पाएंगे। तो सरकार इन्हीं सब चीज़ों को ध्यान दे और अच्छी स्कीम है, उसको लागू होना चाहिए और इसका फ़ायदा भी मिलना चाहिए और फ़ायदा मिलेगा भी अगर इसको क्या है सही तरीके से लागू किया जाए और साथ ही साथ एक विश्वास का माहौल बनाया जाए ताकि विरोध ना हो, लोग जो है सहयोग करें, जिसमें देश का भला होगा तो अपना भी भला होगा। ठीक है, तो मुझे लगता है कि आपको बातें समझ में आई होगी। अब आप सही और गलत के बारे में बात कर सकते हैं। पूरी तरीके से गलत कह देना या पूरी तरीके से सही कह देना, ये दोनों ही चीज़ सही नहीं है, और वही हो रहा है हमारे देश में अभी फ़िलहाल, ठीक है। और there is nothing absolute in human behaviour, मानव व्यवहार में कुछ भी विशुद्ध नहीं है। जो भी है वो 0 और 100% के बीच ही है। मतलब ये है कि कोई भी चीज़ अगर कॉन्सेप्ट आ रहा है तो 0 और 100 के बीच में ही रहेगा। ये ज़्यादा या तो 0 करीब रहेगा, मान लीजिए 5 है तो ये 0 के ज़्यादा करीब है, ये क्या है 90 है तो वो 100 के करीब है। ऐसा नहीं होगा कि वो पूरी तरह से 100% होगा या फिर पूरी तरह से 0% होगा, है ना, इसी के बीच होगा, इन बिटवीन ही होगा। तो इसलिए क्या है कि कोई भी अच्छी से अच्छी स्कीम के दोनों पहलू होते हैं, है ना। सरकार जब भी लागू करे तो इस बात को ध्यान में रखे और अपने देश की जो व्यवस्था है, जो अपने कंडीशंस हैं, उन सारी चीज़ों को भी ध्यान में रखे कि हाँ ये चीज़ यहाँ पे उसी तरीके से लागू होगी जैसा कहीं और हो रही है। तो अगर नहीं लागू हो रही है तो अपने अकॉर्डिंग क्या है उसमें कुछ फेरबदल करके उसको क्या किया जाए, लागू किया जाए, है ना। तो मुझे लगता है कि बातें बहुत सारी हो चुकी हैं। फिर अगले वीडियो में मिलते हैं। Thank you.